मानिश्री अटल वियारी वाश्पई जी के देहा वसान के बाद कल डॉक्टर रमन सींग की कैबिनेट बैठी और कैबिनेट बैठक में अटल जी के नाम से संबंदित विश्विद्याले अटल जी के नाम से नई राजधानी का नाम पावर प्लाइंट का नाम जो भी उन्होंने नामकरन रखने की घोशना की मुझे उस बास से बहुत शुब्दता है बहुत खेद है डॉक्टर रमन सींग ने किसी भी और कार्टोमों में कभी उनके नाम का जिक्र नहीं किया कभी उनके नाम पर किसी चीज की घोशना नहीं की जबकि दिल्ली से लेकर और 36 गर तक पूरी इस तरह से भाती जनता पार्टी की सरकारे हैं नौ वर्षों में विविन राज्यों में भी जो चुना हुए वहां अटल जी के नाम का कोई उनकी उपलब्दी का उलेख नहीं उनके नाम का उलेख नहीं इस बार पहली बार लाल किले से नरेंद्र मोदी जी ने देश के प्रधान मंत्री ने अटल विहारी वाश्पई के नाम का उलेख किया क्योंकि वो 14 तारीक को अटल प्यारी वाश्पई को देखकर एमस अस्पताल में आये थे कि उनकी हालत बहुत अइस्तिर है शायद उसी को ध्यान में रखते हुए उन्होंने ये काम किया पांच किलो मीटर तक अटल जी की शवयात्रा के साथ चलने के बजाए दो कदम अगर वो अटल जी के आदर्शों पर चले तो शायद देश का भला होगा और जिस तरह से भारती जनता पाइटी के वरिष्ट उतम नेता मानी श्री लाल कृष्ण एडवानी जी को वो अपमानित कर रहे हैं इससे भी मैं बहुत व्यथित हूँ, बहुत शुपद हूँ रमन जी ये सोचते हैं कि अटल जी का देहा वसान उनको डूबते का तिनके का सहरा मिल गया और मोधी जी भी यही सोच रहे हैं कि चार राज्यों में चुनाओं हैं अमिश्रा जी भी यही सोच रहे हैं कि चार राज्यों में होने वाले चुनाओं में अटल बिहारी वाजपई के नाम का सहारा लेकर हम अपनी नईया पार लगा लेंगे पर जनता इनकी हैसियत, इनकी चाल, इनके सारे कर्दबों को समझ चुकी है और जनता इनके इन अर्मान की जनता से जही कहना चाहते हूं कि अटल जी सबसे उपर थे, वो अजाश्यत्य थे, वो सर्व मान लेता थे, देश से लेकर विश्व में उनके काम की, उनके नाम की तूती गोलती थी, एक कभी हदय व्यक्ति को के नाम को इस तरह से गलट धन से बुनाने की कोशिश मत करि थी, तो नौ साल में कभी भी आप कर सकते थे, और इसी विश्व को लेकर निश्चित रूप से मैं बहुत व्यथित और बहुत परेशान.